अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आप सबकी दुआ से हम भी अच्छे हैं। तो अभी मॉर्निंग का ब्लॉग है, बच्चे स्कूल चल गए हैं और उसके बाद फिर मैं अपने काम में लग जाती हूँ। मैं कभी ना मॉर्निंग रूटीन आप सबसे शेयर करूँगी इंशाअल्लाह फ़जर से जो मैं उठती हूँ, क्योंकि इतना अफरा तफरी का टाइम रहता ना, बिल्कुल मुझे ना ब्लॉग शूट करने का टाइम ही नहीं मिलता। फ़जर जल्दी जल्दी उठती हूँ और नमाज़ के बाद फिर बच्चों का टिफ़िन, नाश्ता और उन लोग को स्कूल छोड़ना, तो मैं इन सब में इतनी ज़्यादा बिज़ी रहती हूँ ना कि मुझे बिल्कुल ध्यान नहीं आता है कि मैं ब्लॉग शूट मॉर्निंग से ही, जैसे मैं फजर से उठती हूँ तो मैं लूँ। कभी इंशाअल्लाह मॉर्निंग रूटीन शेयर करूँगा। किसी ने मुझे कहा भी था कि आप इतना काम करती हैं, आप आराम कब करती हैं? तो मैं सच में आराम नहीं, मैं तरसती हूँ सोने के लिए कि मैं अच्छे सुकून से मैं सोऊं। ऐसा लगता ना मैं खूब सोऊं, मतलब मुझे सोने मिल जाए ना। हालांकि मैं इतना सोऊंगी नहीं, बट चाहती हूँ कि मैं दिल भर के एकदम कोई मुझे कुछ ना बोले, कोई टेंशन ना हो। ऐसे लेटने भी जाती हूँ तो दिमाग में टेंशन रहता है, नहीं किचन में ये काम है वो काम है, तो बस काम काम काम। बस हम औरतों का, हाउस वाइफ का जो है ना, वो काम से कभी छुट्टी नहीं मिल सकता, कभी नहीं। जब तक हमारी ज़िंदगी है ना तब तक हम इससे नहीं बच सकते। इतना ज़्यादा काम हो जाता है और बिना हेल्पर के ना बहुत मुश्किल हो जाता है। और बच्चे तो, जिस घर में बच्चे ना उस घर में तो बहुत ही ज़्यादा, मतलब एक भी चीज़ आपको तरीके से कहीं कुछ भी नहीं मिलेगा मालूम। मेरे तो मतलब इतने छोटे भी नहीं है, उसके बाद भी इतना ज़्यादा उन लोग मैसी करते ना घर को कि मैं परेशान हो जाती हूँ कि एक चीज़ को मैं समेटती हूँ, बट उन लोग ना नहीं इतना ध्यान देते हैं। बच्चों के अंदर होता है, अब उससे नहीं समझ में आता है कि मैं मम्मी इतने अच्छे से करती तो मैं थोड़ा सा कर दूँ उसे, साफ़ सफाई या कुछ बोलने से कर देते हैं थोड़ा बहुत, ऐसा नहीं है, बट इतना ज़्यादा नहीं करता। मुझे साफ़ सफाई बहुत, मैं एकदम ना, मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आता। मैं एक चादर भी ऐसे ना घुमचा हुआ रहता है ना बेड का, तो मुझे अजीब सी बेचैनी होती, मैं कब से ठीक करूँ, ऐसा लगता है। कभी कभी मैं भी गुस्से से आजिज़ हो जाती, तंग आ जाती हूँ, मैं छोड़ देती हूँ, जाओ तुम लोग। कभी कभी बहुत गुस्सा आता है तो होता है। जिस घर में बच्चे रहते हैं उस घर में बहुत ज़्यादा काम रहता है। ये जो मॉर्निंग टाइम है ना मेरा, जो बच्चे स्कूल चले जाते हैं, ये सबसे बेस्ट टाइम है मेरा। मुझे बहुत अच्छा लगता है कि मैं इस टाइम ना बहुत सुकून से काम करती हूँ। उसके बाद इस टाइम मेरा जो भी काम रहता है, चाहे वो मोबाइल का हो गया, वीडियो एडिटिंग हो गया, या एक घंटा बैठ के वो भी कर लेती हूँ मैं। घर का काम, साफ़ सफाई, झाड़ू पोछा, बर्तन कपड़ा, जितने भी काम है ना सब कर लेती हूँ मैं। तो बहुत आराम से हो जाता है क्योंकि डिस्टर्ब कोई नहीं करता ना। बच्चे रहते तो बार बार मम्मी ये मम्मी वो, बस यही चलता था। और यहाँ पर ही बेड में दिख रहा होगा आपको जो जो फ्रेम जो दिख रहा है सामने, ये मेरे बेटे का, बड़े बेटे का शाद का है। और किसी ने मुझसे पूछा भी था कि आपके बड़े बेटे कितने एज के हैं, तो वो उन्नीस साल का है। तो लगता नहीं है। किसी ने तो ये भी कहा था कि आपका बेटा लगता ही नहीं है, आपका बेटा भाई लगता है। और ये ना मैं नीचे से बिस्तर उठा रही हूँ। एक्चुअल में ना मैं नीचे सोती हूँ, बेड ना छोटा है, ये बेड पे ना हम लोग सब एक साथ नहीं सो पाते, तीन चार लोग, तीन लोग भी नहीं सो पाते, तीनों बच्चे भी मेरे। साथ तो अलग ही सोता, सोता है बड़ा वाला बेटा अलग रूम में। और यहाँ पे गुनगुन जो है एक ऊपर सो जाती है, मैं अमन को लेकर नीचे सो जाती हूँ। एक्चुअली मुझे ना बेड तो थोड़ा ना चेंज करना, मुझे एक बेड है वो रूम का इस रूम में लाना, इस रूम का बेड को, स्टील वाले बेड को ना मैं साथ के रूम में दे दूँगी तो उसके लिए ठीक हो जाएगा, वो अकेले सोता है। और ठंड भी आ रही, फिर नीचे सोना थोड़ा सा दिक्कत होएगा तो मैं सोच रही हूँ इस रूम में शिफ्ट कर दूँ और एक साथ हम लोग चारों ठंड में सो सकते हैं, नीचे सोने सही नहीं रहेगा। इसलिए ऐसे मुझे नीचे सोने की आदत अच्छा लगता है, उतना ज़्यादा नहीं, बहुत सोती हूँ मैं, नीचे ही सोती हूँ आराम से, क्योंकि बहुत टाइट हो जाता है ना गर्मी में, बिल्कुल ना मन नहीं होता है साथ में सोने का बच्चों के साथ। एकदम ठंड में तो अच्छा भी लगता है, चलो कि ठंड है तो सो गए। तो बस सुबह सुबह ये सब काम चलते रहती है। तो आज का टॉपिक मैं सोच रही हूँ कुछ अब आप सबसे बातें कर लूँ। शादी का तो मैं डाली ब्लॉग, तो शादी से रिलेटिव मैं, चलो मैं इतने ज़्यादा एक्सपीरियंस तो नहीं है मेरे पास शादी का, तो मैं क्या बोलूँ मैं, पर हाँ इतना मैं सम, समझती हूँ कि अगर कोई लड़की अगर शादी करके अपने ससुराल जाती है तो बहुत सारे अरमान लेके जाती है, और जो सास ससुर जो होते हैं वो भी बहुत अरमान से अपनी बहू को बहुत ही शौक़ से बेटी की शादी करते हैं और लाते अपनी बहू को कि बहू आएगी बेटी बना के रखेंगे। पर बेटी बनाता कोई नहीं है, बोलता ज़रूर है कि बेटी बना के रखेंगे, बेटी है जैसी है, लेकिन बेटी बोलने में और बेटी मानने में ना बहुत फ़र्क हो जाता है। तो मैं थोड़ा सोच का फ़र्क होता है, जब अपना कलेजे का टुकड़ा इतना प्यारा लगता है तो वो भी तो किसी के कलेजे का टुकड़ा ही है ना, तो उससे भी वो प्यार वो इज्जत दे। हाँ यहाँ पर ही मैं एक बात बोलना चाहूँगी आपसे, कभी कभी ऐसी होती है ना कोई ऐसी चीज़ की आपकी फ़ौरन कबूल हो जाती है। यहाँ पे मैं शादी का कार्ड पढ़ रही थी, मैं देख रही थी किसका शादी का कार्ड आया। एक्चुअल में कुछ दिन पहले ही ना शादी का कार्ड अभी दो तीन आया ना, तो मैं अपने ससुर जी को ना बहुत मिस कर रही थी कि उनका नाम लिख के आता था कार्ड पे, शुएब साबरी, हाजी शुएब साबरी करके। तो मैंने दिल में सोच रही थी कितना इंसान अगर मर जाता है ना, चल जाता है दुनिया से, तो उसका नाम भी मिट जाता ना। लोग आज जब वो रहते तो उनका नाम से आता कार्ड तो अच्छा लगता, वो एक गार्जियन थे, मुझे बहुत अच्छा लगता। तो काश मतलब मरने के बाद भी इंसान को ना ज़िंदा रखना चाहिए और उनका नाम लेकर के ना, मतलब उनका नाम ही लिख के आना चाहिए कार्ड। मैं ये चीज़ ना महसूस की थी अपने दिल में, मैं आप सबसे शेयर कर रही हूँ। और ये मैं कार्ड जब पढ़ी ना तो मैं सोची ये बात मैं आप सबसे बता दूँ अपने दिल की बात। तो मुझे ऐसा लगता है अल्लाह पाक कभी कभी कितना फ़ौरन दुआ कबूल कर लेते हैं। तो मैं ये सोची थी, मुझे अच्छा ही लगा कि कार्ड में ना आ, उनके बेटे का नाम आया था, शादी का कार्ड आया था, तो मैं ये सोची थी। लेकिन जब नेक्स्ट टाइम दूसरे दूसरा कार्ड, अगले दिन ही दूसरा कार्ड एक आया शादी का, तो उस कार्ड में ना पापा का नाम था, मेरे ससुर जी का। तो मुझे ना बहुत अच्छा लगा मालूम, और मैं उस चीज़ कार्ड को भी देख के ना याद कर रही थी और मुझे इतना अच्छा लगा कि कभी कभी कुछ चीज़ें ऐसी अल्लाह पाक तुरंत फ़ौरन कबूल कर लेते ना, इतना अच्छा लगा कि नहीं, इंसान के जाने के बाद भी ना इंसान को ज़िंदा रखना चाहिए, याद अच्छा लगता है। और जो गार्जियन होते हैं ना उनकी बात ही अलग होती है। हाँ तो मैं क्या बात बोल रही थी कि हाँ, बहू को बेटी बना के भी रख सकते हैं। ऐसा नहीं है कि अगर अगर कोई लड़की आती है इतने शौक़ Armaan से तो उससे भी मोहब्बत दे, उससे भी टाइम दे और उससे भी मतलब स्पेस दे। अब वो कल की बच्ची कितनी साल की, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस साल ज़्यादा से ज़्यादा, आप सोचेंगे कि आप उसके ऊपर एकदम घर आपके हिसाब से चलेगा, घर आपका रहेगा, लेकिन वो एकदम से उसके ऊपर पूरा बर्डन डाल देंगे कि वही सब काम करेगी, सबका ख्याल रखेगी, तो उसका ख्याल कौन रखेगा? तो प्यार से समझा के करे, जो चीज़ नहीं आ रहा तो बेटा ऐसे नहीं ऐसे कर लो, बेटा बेटा बोल करके कर सकते हो। ऐसे कोई लड़की ना अपने माइंड में लेके नहीं आती कि उनको जाते साथ अलग हो जाना, सास से लड़ना है, आदमी को लेके चल जाना है, ऐसा कुछ नहीं आती। वो आपके घर का माहौल जो देखती है ना तो उससे उसका मिजाज चेंज हो जाता है। तो आपको ऐसा मौका ही नहीं देना किसी को कि नहीं कोई बच्ची आई है तो मेरी बेटी है, जैसे मेरा बेटा है, अब बेटे के वाइफ है भाई, मैं इतना Armaan से शौक़ से हर माँ शादी करती है अपने बेटों का, तो उसे वैसे ही रखें, अच्छे से रखें, प्यार से रखें, बाऊ बेटा करके। मन कर रहा है ठीक है, ज़्यादा बर्डन नहीं डालें, सिखाएँ उसे धीरे धीरे। किसी भी चीज़ की ज़िम्मेदारी ना अचानक से कोई लड़की आएगी और एकदम से नहीं कर लेगी, आपको पूरा घर संभाल लेगी, क्योंकि हर लड़की अपने माँ बाप के घर में ना बहुत ला, लाड प्यार से नखरे से रहती है। हर बेटी अपने बाप की शहजादी होती है और अचानक से जब ससुराल आती है तो उसके ऊपर ज़िम्मेदारी, टाइम से उठना है, टाइम से सबको खाना देना पीना देना है और सबका ख्याल रखना है। सबका ख्याल रखते रखते वो अपना ख्याल कब रखेंगी। और मैं ये ऐसे बोलती हूँ ना, बेटी को विदा करते समय ना बाप को भी ये होना चाहिए कि बेटा देख, सबका ख्याल रखना, सबका फ़र्ज़ अदा करना, अपना फ़र्ज़, सबका फ़र्ज़ अदा करते करते अपने आप को मत भूल जाना, अपना भी ख्याल रखना। ये हर बाप को ना बेटी की विदाई के समय ना ये बातें बोलनी चाहिए, मुझे ऐसा लगता है। क्योंकि हम जिस टाइम मेरा तो इतना बीस साल हो गया, मुझे तो अपना आया ही नहीं कभी, सोची नहीं। और अब जैसे ज़माने के हिसाब से मैं सोचती हूँ कि नहीं, मैं अपने बच्चों को ना ऐसे ही बोलूँगी कि बेटा ठीक है, अच्छे से रहना, सबको ख्याल रखना, शौहर का अलग हुकूक है और बच्चे हैं, सास ससुर ज़िम्मेदारी है, जॉइंट फैमिली है, तो सबका रखो। उसके बाद अपना भी थोड़ा ख्याल रखो। अब मैं सास ससुर से भी बोलती हूँ कि किसी की बच्ची को अगर ला रहे हो ना बेटी बना के, तो उससे बेटी ही समझो, उसे ये मत सोचो कि वो बहू है। मैं ना बहुत अच्छे अच्छे सास ससुर को देखी हूँ जो बहुत नमाजी परहेजगार, लेकिन उसके बाद भी ना बहू की बुराई करते नहीं थकते। मालूम पीठ होता है, पीठ पीठ पीछे ऐसी है वैसी है, सोई रहती, बात नहीं मनी करती है और दिन रात फ़ोन पे लगे रहती है अपने मायके वालों से, भाई बहन से, ये वो। तो ये सब चीज़ें अच्छी नहीं लगती है। भाई माँ बाप है उनके, भाई बहन है, रिश्तेदार सब कुछ छोड़ के आई है, अगर वो एक बार बात ही कर लेगी तो ऐसा क्या हो जाएगा। लेकिन नहीं, मतलब पता नहीं क्या हो, एक बोलते ना जब माँ होती तो कितना मतलब एक दर्द होता है, मोहब्बत होता है, शफ़क़त होता है माँ के अंदर। जब वही माँ सास बन जाती है तो इतना जहर कहाँ से आ जाता है, मुझे ये लगता है। अगर मोहब्बत दोगे तो रिटर्न में मोहब्बत मिलेगा ना। हाँ, कुछ औरतें ऐसी भी हो, लड़कियाँ ऐसी भी होती है जो थोड़ा सा होती है, करती होंगी कहीं, हर जगह ना सास ही ख़राब नहीं होती या हर जगह बहू ही ख़राब नहीं होती है, होती है, लेकिन अगर हमें दिन की समझ होगी, अगर हम समझें, एक दूसरे को ले के चले, थोड़ा सा बर्दाश्त करके, थोड़ा सा नज़रअंदाज करके, थोड़ा सा माफ़ करके चलो हटाओ, और कुछ गलती भी हुई तो माफ़ कर दो, बच्ची है चलो। अपने बच्चों को कैसे माफ़ कर देते, अपनी बेटियों को कैसे माफ़ करते तो बहू को ही माफ़ कर दो, बहू से भी गलती हो जाती है। इस मामले में बोलूँगी ना, मेरी सास माशाल्लाह बहुत अच्छी थी, अल्लाह उनको जन्नत दे, अच्छी थे। सास से मुझे कोई शिकायत नहीं, ससुर से भी नहीं शिकायत, मुझे किसी से कोई शिकायत नहीं था। अगर वो कुछ करते थे तो मुझे लगता सास ससुर है यार, सास ससुर के अंदर थोड़ा सा होता ही है। अब एकदम माँ बाप तो नहीं बन जाएँगे तो होता है। और उन्होंने मुझे इतना सिखाया, मैं इतना कम एज में शादी करके आई और उन्होंने मुझे अपने हिसाब से जैसे वो खाना बनाते, जैसे वो थे ना वैसे मुझे ढाल ली अपने हिसाब से। और मैं भी पता ही नहीं चला मुझे कि कब मैं उनके हिसाब से खाना बनाने लगी, रहने लगी। मुझे ये सब खैर मेरे अंदर तो वो सब चीज़ था ही नहीं। थोड़ा बहुत होता भी था नोक झोंक, अगर कुछ थोड़ा सा मैं तो मैं ही अपना मूड ख़राब <coughs> फुला लेती थी। थोड़ा देर गुस्सा हो गई, बात नहीं करी, फिर नॉर्मल हो गई। हो जाता है एक जगह रहने से, जब जहाँ चार बर्तन एक जगह रहते ना, वहाँ खिटपिट होता ही है। इसका मतलब ये नहीं कि उस बात को खींच करके आप घर में कलेश पैदा कर लो और आप अलग हो जाओ, लेके चल जाओ। कोई भी माँ शादी करते है अपने बेटे का तो बहुत ही शौक से, Armaan से करते है। हर माँ के अंदर ये समझदारी नहीं होती है कि हम बेटे का शादी करके अलग दे दें घर। जैसे हम लोग आज के टाइम में अभी जैसे देख रहे हैं तो हम सोचते हैं, हम ये बात बोलते हैं कि हाँ मैं अपने बेटा बहू के साथ नहीं रहूँगी। पर पहले की माँ जो थी ना, उसको बहुत ना उम्मीद रहती थी बेटे से, बहुओं से। और बहू मतलब सास ये क्यों भूल जाते हैं कि मैं भी तो कभी किसी की बहू थी ना, मैं भी जब सास बनी तो फिर वो अपना बहुपन याद करे ना कि होता है तो प्यार से रहे। और अगर दिन की समझ होगी ना जिस इंसान के अंदर, जिस बहू के अंदर, जिस सास के अंदर कि चलो दुनिया है, जितना दिन रहना है, अच्छे से रहो, प्यार मोहब्बत से रहो, हटा दो, छोड़ो, हटाओ, जो भी थोड़ा बहुत अगर कुछ हो भी जाता है ना कभी, उससे भी जाने दो। मैके जाना चाहती है, भाई बहन है, बात करना चाहती है, कहीं जाने का मन है, हस्बैंड के साथ कहीं जा रही तो जाने दो। लेकिन ये सब चीज़ के लिए थोड़ा सा अगर आप फ्री छोड़ोगे ना, अगर छोड़ना ही पड़ता है, फ्री करना ही पड़ता है, एकदम से आप उसके ऊपर सख्ती करोगे ना तो नहीं होता है ऐसे में। तो बस हर सास को ये होना चाहिए कि मेरी बहू नहीं बेटी है, और सास को, बहू को भी होना चाहिए कि मेरी, वैसे मेरे शौहर की माँ है, बाप है, वैसे मेरे भी है, एक दूसरे का एहतराम, इज़्ज़त करे, मोहब्बत से रहे। यहाँ पे ना मैं मलाई निकाल रही थी दूध का, किसी ने मुझे कमेंट भी किया था कि आप मलाई कैसे निकालती हैं, तो दूध को ठंडा करके और जब गंज ठंडा हो जाता है ना बर्तन तो फ्रिज में डाल देते हैं, फ्रिज में डाल के छोड़ देते हैं ना तो एक दिन के बाद ना अच्छा मोटा मलाई जम जाता है। दूध अगर अच्छी है तो मोटी मलाई बहुत जमती है, तो उसे छोड़ते फिर अगले दिन जब उसे निकाल कर एक डब्बे में ना या बॉल में रख करके आप फ्रीजर में रख दें, और एक जब स्टोर हो जाएगा, एक डब्बा पूरा कम भर जाएगा, तो उसके बाद आप मलाई निकाल सकते हैं। कढ़ाई में डाल करके छोड़ दें, उसको घुमाएँ और फिर घी अलग हो जाता है, फिर खोआ वो अलग हो जाता है। बहुत ईजी है, मुझे ऐसे ही अच्छा लगता है। मैं इसी तरीके से ना डब्बे में डब्बा जम हो जाता है ना तो अच्छा एक पाव एक पाव डेढ़ पाव जैसे ना घी निकल ही जाता है, जबकि मैं ज़्यादा दूध लेती नहीं हूँ, बच्चों के लिए सिर्फ लेती हूँ, ये दोनों ट्विंस के लिए वो लोग दोनों पीते हैं तो आधा किलो दूध में मेरा हो जाता है।
तो मैं सोची चलो बता देती हूँ, मैं ब्लॉग बना, बता रही हूँ मतलब सोची कि मैं बता देती हूँ, इसमें किसी ने कमेंट किया था तो ऐसे निकालते हैं, बहुत ईजी। तो मैं सोची क्यों ना अभी बता दूँ, मैं ऐसे इसीलिए बता दी। और मैं अभी बना रही हूँ भाटा की सब्ज़ी। भाटा मतलब बोले तो बैगन बोलते हैं इसको, यहाँ भाटा बोलते हैं। अलग अलग शहरों में ना अलग अलग चीज़ों के अलग अलग नाम से ही बोलते हैं। तो बस साफ़ सफाई होगी, फिर मैं सोची क्यों ना मैं दाल चावल और सब्ज़ी बनाती हूँ बैगन की। और बैगन की सब्ज़ी मेरी फेवरेट है। ये एक सब्ज़ी है ना जो मुझे ना शादी से पहले से पसंद है। और शादी से पहले मुझे एक ही सब्ज़ी है, बस ये बैगन ही पसंद था। उसके अलावा मैं कोई सब्ज़ी खाती नहीं थी, ऐसा था। जो मेरा एक फेवरेट है, जो शादी से पहले से और आज तक है। और अभी तो माशाअल्लाह से मैं हर सब्ज़ी खा लेती हूँ और खाना भी चाहिए, खैर। पहले नहीं था इतना ज़्यादा शौक़। तो बस बोलने का मतलब है कि इंसान अच्छे से रहे, एक दूसरे को माफ़ करे और सोच ले कि दुनिया कुछ नहीं है जब तक है। और जाने के बाद ना इंसान क्या लेके जाएगा? अच्छा इखलाक, अपना मोहब्बत, जो इंसान आज किसी के साथ अच्छे सलूक के साथ है, वही लोग जाने के बाद लोग याद करते हैं, आपकी अच्छा ही याद करेंगे। आप चल जाएँगे दुनिया में, लेकिन जो आप अच्छा कर्म करेंगे ना, किसी के साथ अच्छा व्यवहार रहेगा ना आपका, चाहे घर वाले हो, चाहे बाहर वाले हो तो वही आपको लोग याद करके आपके लिए दुआ ही मगफ़िरत के लिए दुआ करेंगे। तो मैं ये चाहती हूँ कि सबको अच्छे से रहना चाहिए और ख़ासकर जो रिश्ते होते हैं ना, बहुत नाजुक होते हैं, इसे संभाल के रखना चाहिए और अच्छा ही लगता है कि नहीं, किसी भी रिश्ते में खटास अच्छा ही लगता है। और सास बहू का रिश्ता तो ऐसे ही बदनाम है, लोग इतना ज़्यादा उसे बदनाम करते हैं ना कि ऐसा वैसा होता भी है, मैं ये नहीं बोलूँगी कि नहीं बहुत अच्छा, लेकिन मैं चाहती हूँ अगर समझदारी होना तो इंसान अच्छे से निभा सकता है, अच्छे से रह सकता है। अब आप अलग हो जाएँगे तो फिर वो सास को कौन देखेगा? तो एक हर इंसान ये नहीं सोचता ना कि मैं अकेले रह लूँगी, मैं, मुझे ज़रूरत नहीं है बेटे की, बहू की। पहले की माएँ लोग तो एक आस पे, जैसे मेरी सास है, मेरी सास बोलती थी मैं अपनी शादी ना, अपने बेटे की शादी अपने लिए करी हूँ, अपने बेटे के लिए नहीं करी हूँ। उनको था एक तो होता है ऐसे माओ का। तो हो गया यहाँ पे मेरा सब काम और अभी अब मैं इसको ट्यूशन छोड़ के आऊँगी तो मैं फिर खाना खाऊँगी।
हाय गाइस अब मैं जा रही हूँ ट्यूशन।
भूख बहुत ज़ोर से लगी है, पर खाना अच्छा तुम आके खाओगे।
मुझे भी भूख लगी है।
स्कूल से आने के बाद ना ये खा ली थी मैडम जी रोटी पराठा कुछ बना करके अपने लिए। और मैं जा रही हूँ उसको ट्यूशन छोड़ देती हूँ पहले, उसके बाद आराम से बैठे खाना खाऊँगी। वीडियो मुझे बैठ के एडिट करना है तो चलो चले।
और क्या बोलते हैं आज हम लोग खाला के भी घर जाएँगे।
तो चलिए जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, मेरी वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, नहीं है तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए। मुझे इसी तरह सपोर्ट करते रहें और आप सबका बहुत बहुत thanks. और चलिए फिर अपना ख्याल रखिएगा, मुझे दुआ में याद रखिए।
शुक्रिया।
अल्लाह हाफिज़।
अल्लाह हाफिज़।